बिहार विधान सभाद चुनाओ अब नजदीक आ गया है कल अधाईस अक्टूबर है और बिहार में पहले चरन्ड में मतदान होना है मतदान से पहले हर एक राजनितिक दल के नेता करे करता ने बिहार के कोने कोने में जाकर एक दूसरी पार्टी के लिए जम कर उन सब पर निशाना साधा और एक दूसरे पर वार पलट वार किया और अब इस कड़ी में मतदान से ठीक एक दिन पहले आने कि आज कॉंग्रिस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी बिहार के मतदाताओं के लिए संदेश भेजा है ट्विटर के माध्यम से कॉंग्रिस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी बिहार के मतदाताओं के लिए अपना संदेश भेजा है और उस संदेश में उन्होंने राज्य की सरकार यानि की नितीश कुमार की सरकार पर जम कर हमला बोला है क्या कुछ कहा है कॉंग्रिस के अध्यक्ष सुनिया गान्दी ने आप देखिए इस वीडियो में बिहार के मेरे प्यारे भायों और बहनों बिहार की पवित्र और एतिहासिप धर्ती को मैं नमन करती है आज बिहार में सत्ता और उसके हांकार में दूबी साकार अपने रस्ते से अलग हाथ गई है ना उनकी करनी अच्छी है ना कठनी है मजदूर आज मजबूर है किसान आज परिशान है नौजवान आज निराश है आठ यवस्ता की नाजुक्ष्टिती लोगों की जीवन पर भारिपड़ रही है दर्ती के बेटों पर आज गंभीर संकत है दलीतों और महादलीतों को बिहारी की कदार पर लाकर छोड़ दिया है समाज के पिछले वर्ग भी इसी बधाली के शिकार है बिहार की जन्ता की आवाज कांगुरेश महागतपंदन के साथ है यही है आज बिहार की पुकार दिली और बिहार की सरकारे बंडी सरकारे हैं नोत बंडी, ताला बंडी, व्यापार बंडी, आर्थिक बंडी, खेट कलिहान बंडी, रूती रुजगार बंडी इसलिए बंडी सरकार के खिलाफ अगली नसर और अगली फसल के लिए एक नए बिहार के निमान के लिए बिहार की जन्ता तयार है तो सुना आपने, कॉंग्रेस की अध्यक्ष सूनिया गांधी ने क्या कुछ कहा है बिहार के मतदाताओं के लिए अब बिहार के मतदाताओं को ये निर्णाए लेना है कि वो किस सरकार, किसकी सरकार बिहार में बंते देखना चाहती है फिलाल के लिए इजाज़द और विदान सबा के लेटिस अब्डेट्स के लिए जुदे रही है हमारे साथ और देखते रहिए निशन न्यूस, नमस्कार